कितर गया? ममा, सीरा कितर है? क्या हुआ? क्या हुआ? क्या हुआ? सीरा चाहिए, पिश में ढ़ाले, नहीं मिल रहा है यह रहा, सामनी तो पड़ा है अजी हम परो क्या ममा, बोलती हुना मैं आपसे मुझे खाने मत पनवाय करो अंधी हो चाहूँगी मैं एक दिन अच्छा? हम तो रोजी खाना बनाते हम तो अंधे नहीं हुए जोग की बाप से, मेरी स्कीन और आखे खराब जाई फिर मैं ब्यूटी कुइन कैसे बनूँगी? अरे वा मेरी ब्यूटी कुइन के नखरे बड़े अच्छा जा बेटा, जाके तुख्यल में बड़कर लोगी यही पचाती थी अच्छा जा इस गोल घूमती दुनिया के एक छोटे से हिस्से पे हम सब अपने सपनों के अपने अपनों के इर्थ गिर्थ खुशी का बहाना डून रहे हैं पर मेरी हर मस्कान इस भरोसे पे भरपूर है कि मेरे पापा हम सब की स्रक्षा का कवच है मैं, मा, आस्तादीदी, बिट्टू और पापा, हम सब खुशते लेकिन उस दिन ने मुझे इतना डरा दिया कि हम सब अरे आशालदी, स्कूल में अनुल स्कोर्ट पर से शुरू हो गए अब बिट्टू पे उसमें पाटिसिपेट करना है अब तो हमें स्कूल से अकेले घर पर जाना पड़ेगा यह तो अच्छा है ना? स्पोर्ट के जक्कल में हमारी जल्दी छुट्टी हो गई क्योंकि हमने पाटिसिपेटी नहीं किया अर्का पाटिसिपेट करना भी है ना? तो स्कूल वाले को इस ब्यूटी कॉंटेस करते तो करते इतने सुन्दर कपडे इतने सुन्दर बाल अर पते है ? मैं ऐसे जलती अरे सब लेखना छोड़ दे प्रिया हमारी स्कूल में कभी ब्यूटी कॉंटेस होगा है नहीं ज्योंगा इस स्कूल में हैट बोई महीं बनने वाला हूँ तो इसकूल कमिटी से बात करके बीटु कॉनटर्स और्गराइस करने के लिए बोल दूँगा चल प्रिया मेरा घर तो आ गया अब तू अपने घर जाएगी या मेरे घर उकेगी नहीं आज आसता दीदी घर आ रही है तूजा मैं चली जाओगी ठीक अपर जंगल में संभलका जाना जंगल में भालू भी है अद तुम्हारे पीछे का चालू भी ज़जा भाई दूआए मेरा घर तो आ गया तुम अकेल हो, क्या मैं तुम्हीं चोड़ गूँ नहीं नहीं नहीं, तुजा बालू बिल गया तो आज्या, बालू बिल हो तो मैं डाती किसे बालूसे और नहीं किसे कचालूसे यह ले अपनी चत्री रख, राज, बात में देते ना. ने, ने, रख, जाले, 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 जाले. जाले. ताला लगा हुआ है, अब्बया, यह रख दीजिए. अरे, आस्ता, आगे हैं, बिट्टा? वाम्मी. क्या, मा, सबसुराल से माई के मैं आई हूँ, और यहां कोई है नहीं मेरा वेलकम के लिए? कहां है बिट्टू और प्रिया? अरे, बिट्टू की तो सपोर्ट दे की तायारी चल रही है, तो अपने दोस्त के घर ही रुग गया है. हर प्रिया, आई रही थी, पर पथा नहीं अब तक क्यों नहीं पहुंची है? मैं तो अडोस पडोस में भी पूछ के आ गई, कि कहीं खेलना रही हो किसी के घर, पर वो किसी के घर नहीं है. वो अकेली आ रही थी या? नहीं, वो शालिनी के साथ आ रही थी, पर शालिनी का घर तो बहुत पहले पढ़ जाता है, तो रुकुमा, मैं फोन करती हूं शालिनी को. शालिनी, जरा देखना किसका फोन है? हलो? हाँ, शालिनी, मैं आस्था बोल रही थी. प्रिया अभी तक घर नहीं पहुची. घर नहीं पहुची? पर प्रिया तो चली गई थी, और अभय भी था उसके साथ. अभय? नंबर है तुम्हारे पास उसका? हलो? हलो, अभय बिटा. मैं प्रिया की मा बोल रही हूं. श्रालीनी ने बताया कि तुम प्रिया के साथ आ रहे थे, पर प्रिया अभी तक घर नहीं पहुची है. क्या? पर अटी जी, मेरे घर वाले रास्ते तक तो प्रिया मेरे साथी थी. पर अभय बेटा, वो अभी तक घर नहीं पहुची, तो फिर कहा रह गई? क्या आपने हैं? आए लोगी, क्या तुम मेरे गल्फिंड बनोगी? हाँ, बोलो. क्या? रात हो गए यह बेटी अब तक घर नहीं आई है, और तुम महत बतारी हो मुझे? भारी, दुकान बन करोच जो जोड़ी. प्रिया! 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 प्रिया, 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 तेरे पापा मुझे सुनाने का एक मौका नहीं चुनते, मैं उन्हें कहते हूँ कि बच्चे 5-5 किलोमेटर दूर से चल कर आ रहे हैं, उनके लिए कुछ कीजिए, पर नहीं, उन्हें तो मेरी बात सुननी ही नहीं है, मा, पापा से जितना बनता है वो करते हैं, और मैं भी तो स्कूल से अकेली आती-जाती थी, क्या मुझे कभी कुछ हुआ? अरे बेटा आनोनी कहकर नहीं आ दी है, पर तुम यह बात नहीं समझेगी, हिमा पहाडवाली, मेरे प्रिया की रक्षा करना, मेरे प्रिया की रक्षा करना, साब, साब मेरी बच्ची कहो गई है साब, साब प्लीज, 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 इसे डून दीजिए साब, क्या हो आपकी बैटी को? सोलान की स्कूल में पढ़ती है, और रोज जंगल के रास्ते से, हमारे ठीकड़ी कहा पहुँचती है, अब तका ही नहीं साब. मिश्रा, फॉरस्टवालो को इन्फार्म कर, उनसे के बच्ची को डूणड़े, आप चलिए मेरे साब. चलिए साब. प्रिया! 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 और जल्द ही एक सूत्रा सामने आई सर जंगल में बच्ची के लास मिल गई है सर मेरी बच्चे है मेरी बच्चे है चोड़ो मुझे मेरी बच्चे ज़या ज़या मेरी बच्चे जब यह बड़ी मिली इसके बदन पर एक भी कपड़ा नहीं था लगता है मुझे से पहले रेप किया गया है बच्ची के साथ मेरी क्या कर रहे है आप लोग बंद कीजे कैमरा बच्ची की डेथ हो गए यहाँ पर फोटर नहीं काल रहे है बंद कर प्रिया के रेप और मॉर्डर केस ने जल्दी ऐसा विकराल रूप ले लिया कि एक हबर सोशल मीडिया, अख़बारों और इलेक्ट्रोनिक मीडिया की एक बड़ी चर्चा बन गई सोलन की टेगडी गाउं की रहने वाली प्रिया के साथ ना सिर्फ दुषकर्म हुआ बलकि उसकी हत्या भी कर दी गई कानून मंत्री ने पीडिता के परिवार के प्रती समवेदना जताते हुए ये भरोसा दिलाया है कि प्रिया मर्डर और रेप केस की जाच के लिए तुरंत S.I.T का गठन किया जाएगा इस केस पे जल्दी S.I.T का गठन हुआ और केस की अगवाई हिमाचल प्रदेश के S.P. मुकुंद लखनपाल को सौपी गई और S.P. मुकुंद लखनपाल ने सोलन पुलस अधिकारियों से पूरे मामले का संग्यान लिया सर प्रिया को आखरी बार अभाई और शालनी नाम के स्टुडेंट के साथ देखा गया था सर पहले शालनी का घर आता है और उसके बाद अभाई का और अभाई ने हमें बताया था कि प्रिया तुंगला रोट से हुटे हुए अकेले ही अपने का और टेकडी की तरफ गई थी यानि आखरी बार उस अभाई ने ही इसको दिखा था राजीव कहीं ये लड़का कुछ छुपा तो नहीं रहा है सर अभाई से बात करके ऐसा कुछ लगनी रहा है लेकिन सर प्रिया की हालत देखकर लग रहा है कि उसके साथ ग्यांग रफ हुआ है अभाई और शाल्वनि के बयान के मताबिक वो उन दोनों के साथ आई धौली पट्टी और धौली पट्टी से तूंगला रोठ तक वो अकेले अभाई के साथ गई जहां आभाई का घर है प्रिया के साथ हुई खटना ने लोगों का मान इतने खौफ से भर दिया कि उस शेत्र के लोग अपनी बच्चियों को अकेले घर से बाहर भीजने में भी डर रहे थे अब है प्रिया को आखरी बार देखने वाला चश्मदीत था लेकिन क्या उसने सच बोला था इसकी जाज भी पुलिस कर रही थी वही प्रिया को खोचका प्रिया का परिवार अब भी सक्ते में था और S.P. मुकंद लखनपाल प्रिया के पिता से प्रिया के दोशियों तक पहुचने के संकेत खोज रहे थे बेनोच जी हो सकता है कि आपकी बेटी पर पहले से किसी की बुरी नजर रही हो कभी उसके साथ कोई छेड़ चाड़ या कोई भी ऐसी बात जो प्रिया ने कभी आपको बताई हो नहीं वो तो उस जंगल के रास्ते से हमेशा दी जाती थी हमें सिर्फ एक बात का डर था कहीं कोई जंगली जानवर से उसे खतरा ना हो लेकिन हमने यह नहीं सोचा थी कि आज का इंसान जानवर से जादा खतरनाक हार आजी बोलो तर तुंगडा रोड जिस रास्ते से प्र अभिशेक का गोडाउन पढ़ता है और सार इस्तानी लोगों के मुताबिक जिस राम प्रिया के साथ या आजसा हुआ अभिशेक को अपने गोडाउन में काम करने वाले वर्करों के साथ शराब पीते हूँ देखा गया तो हो सकता है प्रिया का ग्यांगरे पिन शरावियो कियो है किया हो से मैं अभिशेक उन शराज विभास बाढ़ो निचार हो कोन है और स्वक्त का है सर ये सिराज है और बाकिसफब पार्टी को डिलिवरी देने गए लेकिन बात क्या है ताने चलू सब बताता हूँ डालो इंसंब को सर लेकिन बात क्या है वह बोल। शर अम बानते है कि कल हम सब साथ में थे लेकिन ना मैंने कुछ किया और ना ही मेरे वहकस ने साफ प्रिया को आमने बच्पन से बढ़ा होते हो ही देखा है हमारे गाओं के लड़की है उसके जानाम ऐसे चू करेंगे साव आपको जरू कोई गवस्ताम ही हुए वागी साप सार आप यू हम पर जूटा अरोप नहीं लगा सकते तीकडी गाओ का पुराना खांदानी आदमी हो भी खांदान दो तेरा रहा नहीं और जो लोग तेरे साथ काम करते हैं उनके साथ मिलकर एक बच्ची का रेप और मुडर करते हैं तुम लोग यह से नहीं बताएगा कस के तोड़ो इन सबको सार मैं कुछ नहीं कर आए असर इनकी एक्ता ऐसे टूपने वाली नहीं सबका डियने गरवाओ अर वे लड़की की पॉसमाटों रिपोर्ट का स्टेटर्स कहा है सर रिपोर्ट आने में अभी एक हफ्ता और लगेगा कुमुद कुमुद चल अंदर चल करे नहीं आए कि प्रियाब दिख कुमुद कुमुद रोले रोले परना यंदर का जखम नासूर बन जाएगा बोल जिए उना मैं आपसे मुझ सिखाने मत बन बाये करो जोग की बापसे ना मेरी स्कीन और आखे खराब हुजाई फिर मैं ब्यूटी कुइन कैसे बनूँगी पुरी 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 प्रिया की हत्या और उसके साथ दुषकर्म करने वाले छे संदिख्धों को वम लगों ने हिरासत में लिया है वो सबके सब उसके गाउं कही है ये भी सामने आया है कि अकसर प्रिया स्कूल से घर वापस जाते वक अभिशेक टेहरी की जीप से लिफ्ट लिया करती थी वारदात वाली ये विशेक टेहरी और उसके पांच करमचारी टॉंगला रोड के पास शराप पीते वे नजर आये थी कि वारदात वाली शाम पहले इन लोगों ने पीड़ता प्रिया को लिफ्ट दी अपनी जीप में फिर जंगल के बीच ले जाकर उसके साथ दुषकर्म किया और उसकी हत्या कर दी है पुलिस डेपार्टमेंट को पीड़ता और उसके परिवार के साथ पूरी सहन भूती है और हम उसके दोशियों को कड़ी से कड़ी सजा दिलाने के लिए प्रतिपत हैं हम उन छे लोगों का डिने टेस्ट भी करवा रहे हैं और बहुत जल्द उन्हें अदालत में पेश किया जाएगा कुमुद दीदी, मेरे पती सिराच को बेकार में घसीट हो जा रहा है उसमें कुछ नहीं किया था प्रिया के साथ बिनोच जी, मेरे बेटे बीजू ने भी कुछ नहीं किया भला अपने ही गाओं के लोग ऐसा थोड़े ना कर सकते हैं देखे, ये तो भगवान ही जाता है कि मेरी बेटी का दोशी कौन है लेकिन हमें अपनी बेटी के लिए इंसाफ चाहिए पर बिनोच जी, पुलिस जरूर किसी बड़े आदमी को बचाने के लिए उन इर्दोशों को दोशी बनाना चाहती है लेकिन जब मुझे पता ही नहीं कि कौन दोशी है, कौन इर्दोश तो मैं पुलिस के काम पर उगली कैसे उठा सकता हूँ देखे, आप लोग जाईए यहां से सर, इन सब की एकता टूटती हुन नजर आ रही है हालागि सर उन्होंने कबूल नहीं किया कि प्रिया का मर्डर और रेप उन्हों नहीं किया लेगि सर जब हम इंका डियने टेस्ट करा के इने थाने रेटन ला थे तो लोग आपस में लड़ने लगे और एक दूसरे पहल्जाम लगाने लगे कि इस अब तेरी वज़े से हुआ तेरी वज़े से हुआ पटो बीजो साले तेरी वज़े से में सब जहलना पड़ना है तेरी वज़े से क्या बोल रहा है में शिराथ को उठे पर कॉन जाता था चौल किसको लगी थी समीने साले कुद की बीवी तो संबालता नियों तो मुझे भाई है चाड़ से चाड़ एक काम करो इन सब को एक ही लॉक अप में बंद करो और अबज़व करो हो सकता है डिन ने टेस्ट की रिपोर्ट आने से पहले इनका कबूल नम आ जाए ठीक है साम मैं तर गई मैं तर गई पापा बचाव पापा बचाव पापा बचाव और मालू टर की से बचाव पापाव पापाव पापव पापाव पापाव कुछ मार ने मुझे तह समझा दिया कि प्रिया आपने ही आएगी लेकिन क्या आपने कभी ये सोचा है कि वो अमारे बीच में क्यों नहीं है चानता हूं तुम मुझे एक उस होगी मैंने एक उतायवरती उनके स्कूल आने चाने पर मेरे जैसे बहुत है दुनिया में कि अपने बच्चों को स्कूल तो भेज़ देते हैं तेकिन ये बंदबस नहीं कर पाते कि उनका बच्चा बस मोटर में स्कूल आए जाए है और दोश स्रिफ मेरा नहीं है कि पुरी दुनिया का दोश है कि जाने एक फूल मसल दिया जाते है और कांटों का मोल भाउट आराजी बोलो वाट गो किसने मारा इसको? किसने मारा इसको? S.I.T के इंवेस्टिकेशन में सामने आए छे सस्पेक्ट्स में से एक सिराज की कस्टोडियल डेथ ने इस केस पे विरोध की ऐसी चिंगारी भूग दी कि इन छे सस्पेक्ट्स के परिजन पुलिस की कारेशाली पे सवाल उठाने लगे मेरे पती निर्दोश थे उन्होंने प्रिया के सथ कुछ नहीं किया था पुलिस उन पे चूटा अरूप लगा के बागा सिराज क्या मेरा बेटा बीजू और उनके मालिक अभी शेक और बाकी के सभी लोग निर्दोश है पुलिस जरूर किसी बड़े आपनी को बचाने के लिए इन मासुमों पर हन्याई कर रही है कस्टोडाल डैट के विक्टम शिराज और बाकी पाच लोग क्या वाकी में प्रिया के गैंग रेप और मडर के दोशी है अगर ऐसा है तो उन सभी सस्पेक्ट के परिजन जो बोल रहे हैं क्या वो सच है अगर सच है तो वो कौन बड़ा अदमी है जिसे पुलिस बचाने की कोशिश कर रही है बीजू की कस्टूडिल डेथ के बाद S.P. मुकंद लखनपाल सबेट S.I.T. के कई पुलिस कर्मियों को सस्पेंट कर दिया गया और केस C.B.I. को सौब दिया गया सबसे पहले हमें इस सवाल के जवाब ढूड़ना है के सिराज समेथ S.I.T. के जो चे सस्पेक्ट है क्या वाके ही उन्होंने पुलिस प्रिया के साथ गैंग गरेब और उसका मुडर किया सर उन्होंने कंफेस नहीं किया था और S.I.T. उनके डियने रिपोर्ट का बेट कर रही है नहीं प्रिया की पोस्टमॉटल रिपोर्ट भी नहीं आई है लाइट दी एक्जामिन डॉक्टर्स और रही बात इन पांच सस्पेक्ट्स की तो इन से सच उखलवाने के लिए डियने टेस की रिपोर्ट का इंतजार हमें भी नहीं करना चाहिए सिराज को मार के तुमने ये तो साबित कर दिया कि तुम लोग मर्डर तो कर सकते हो अब प्रिया को मारने से पहले उसके साथ क्या क्या किया था ये बता सर हम तो शुरू से ही बोलते आ रहे हैं कि हमने प्रिया के साथ कुछ भी नहीं किया और नाई हमने सिराज को मारा, सर, सिराज तो पहले सी भेचारा बहुत परिशान था, और गुस्से में इधर उधर टहल राथ और उसका पैर फेसल गया सिराज, सर, उस वक्त हवल्दार भी ड्यूटी पर नहीं थे, और उन्होंने हम पर जूठा आरोप लगा दिया देख बेटा, ये तो सोचना मत, कि तुम में से एक मर गया तो पुलिस वाले डंडे को हाथ नहीं लगाएंगे साब, हम पहले भी बहुत पिट चुके, आप भी मार लो तुम्हारी ये मनो कामना बहुत जल्दी पूरी हो जाएगी पर अगर जेल में जागे वैयाम ही करना है, तो हमारी कसरत कुझ करवा रहा है जो सच है वो ओगल दो, क्योंकि मुझे ये केस बहुत जल्दी क्लोज करना है सर हमें भी बहुत जल्दी हो, कि कब आप हम पर विश्वास करें और हमें यहां से बाहर करें सर रसी जल गई पर बल नहीं गई या फिर मगर मच के आंसू, क्या प्लाई करें पर इन पर इनसाफ में भले धेर हो जाए, अंधेर नहीं होना चाहिए केस कोई भी हो, ये मुहावरा हर केस में एप्ट बैठता है और इस केस की जड़ में उतरने के लिए, हमें उस दिन से शुरुआत करनी होगी जब प्रिया अपने दोश शालिनी और अभे के साथ स्कूल से आ रही थी शालिनी ने बताया कि उसने प्रिया को अभे के साथ छोड़ा था और अभे ने बोला कि उसने प्रिया को उसके घर वाले रास्ते पर छोड़ा था पहले इन दोनों बच्चों को टोटोलते हैं देखते हैं कि अंजाम से पहले गुनाह का बीच कहां से अंकुरित हुआ शाले ने कालेंदी गाव में रहती है और अवे तुंगला रोड के पास रहता है इनके घर का रास्ता नापने से पहले हमें प्रिया के घर वालों से मिलना चाहिए शायद उनसे मिलकर हमें सही रास्ता मिल जाएगा राइट सर्थ मम्मी मेरे टीशिट का बटन तूड़ गया है कल स्कुल में फुटबॉल मैच भी है सील दो ना क्या जरुआती तुझे फुटबॉल मैच में हिस्ता लेने की अगर उस दिन तुझ अपनी बहन के साथ होता ना तो आज हो हमारे साथ होती हुआ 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 है ओ फुटबॉलर जब करना ना मुझे भी आता है तोशों करने नॉन स्टॉप तेरे गोल करने से कम मुश्किल है तुझे तु दूलमिटी पसंद नहीं है ना फिर क्यों नंगे पर रसी कुदरी है पागल रसी कुद्ने से ना हाइड पर दिया और मिस्वल्ड बनने के लिए ना लंबी हाइड की जरुवत है सब्जा अरे लेकिन तु मिस्वल्ड बनेगी कब अभी सोला क्यों ना जब अठार के जाओंगे तो कांडाम शरू हरे फेले पापा से तो पूछ ले कि वो तुझे मिस्वल्ड बनाएंगे या नहीं तुझे फूट बोलर बना सकता हूं तो तुरिया को मिस्वल्ड नी बना सकता है वेडिकुर्ण बेटा, वेडिकुर्ण, कित आउवा? 125, 126, 126, 120 आउटोगै, आउटोगै, आउटोगै मम्मी, मुझे माफ कर दो, यह सब मेरी मुझे से हुआ है अगर उस दिन में जीन्दी के साथ आता तो जीन्दी के साथ ऐसा नहीं होता ही बेटा, उसके दुष्छी तुम नहीं हूँ हम सब तो उससे बहुत प्यार करते हैं नहीं हाटोगै हाटोगै प्रिया के साथ जो कुछ भी हुआ था वो या तो प्रिया जानती थी या उसके दोशी लेकिन प्रिया को आकरी बार सही सलाम रता उसके दोस्तों ने देखा था शालनी और अभयन है तो आपको कभी भी ऐसा लगा कि वो दोनों बच्चे आपसे कुछ चुपा रहे हैं नहीं हमें तो कभी ऐसा लगा नहीं अब फिर वो बच्चे बला हमसे कुछ क्यों चुपाएंगे देखे बिनों जी बच्चे अक्सर वही बोलता हैं जो उन्हें बोलने के लिए कहा जाता है और प्रिया से जोड़ी हर बात को जानना हमारा फर्स है एक खुली हुई किताब की तरह थी है हमारी बेट उसने हमसे कभी कुछ छुपाया नहीं अब पुलिस तो बोल रही थी कि प्रिया के साथ अभिशेक और उसके कमचारियों ने पर आप देखिए वो लोग अभी वी शक्के दारे में हैं लेकिन आपकी बेटी को इंसाफ दिलाने के लिए हम हर दाइरा तै करना चाहते हैं सुनिये, शालिदी? जी, सर मैंने पहले भी बोला था सबको कि प्रिया मेरे साथ मेरे घर तक की थी और उसके बाद वो अभय के साथ चली गई थी बेटा, हम आपसे सिर्फ इतना जानना चाहते हैं कि अभय और प्रिया कैसे दोस्त हैं मेरा मतलब है, अभय प्रिया के साथ कुछ… नहीं सर, वो तो प्रिया से प्यार करता था लेकिन ये बात हमें पहले किसीने बताई नहीं आपने बात पुलिस को बताई थी? नहीं, पर वो सब अभय पे शक कर रहे थे और मैंने इस बारे में अभय से बात भी की थी अभय सच सच बता, प्रिया को भालू ने गाब किया है ये तू कुछ चिपा रहा है? पागलों के सालीनी, मैं प्रिया सी प्यार करता हूँ और मैंने उसके आतरी सा कुछ भी नहीं किया लेकिन तुने उसको घर तक क्यो नहीं छोड़ा? मैंने बोला था उसको, लेकिन उस सुनती ही का है किसी की ओके मेरा घर तो आ गया, तुम अकेली हो, क्या मैं तुभी छोड़गो? नहीं नहीं, तुझा, मैं चली जाओंगी मैंने सोचा भी था कि उसके पीछे पीछे चला जाओ लेकिन कास में चला गया होता, तो इस सब नहीं होता बेटा, आपने बताया कि अभे प्रिया को पसंद करता था लेकिन क्या प्रिया अभे को पसंद करती थी? पसंद तो करती थी, लेकिन प्रिया ने मुझे कभी ने बताया कि अभे ने उसे प्रपोस किया था सर मैंने उस दिन प्रिया को पहली बार प्रपोस किया था उसके बाद तो तो वो साली ने को कैसी बताती मतलब तुम्हारे पहली बार प्रपोस करने के बाद ही प्रिया के साथ यह सब हो गया और अब तो हम प्रिया से यह बात कंफर्म भी नहीं कर सकते कि उसने तुम्हारा प्रपोस्जल एक्सेप्ट किया था यहां डिनाय किया था नहीं सर उसने डिनाय नहीं किया था एक्सेप्ट किया था प्रिया प्रिया रुको प्रिया क्या मैं तुम्हें पसंद में हूँ मुझे क्या, पुरे स्कूल को तुम पसंदो, अभे, तुम बहुत अच्छे लड़के हो, लेकिन में तुम्हारी गल्फेंड नहीं बन सकती हुए ऑके ठीक है, गल्फेंड नहीं, तो फ्रेंड तो बन सकती हो ना? वो तो मैं हुई, लेकिन वो वाला गर्फेंड बॉर्फ्रिन वाला नहीं, देखो, जब मैं बड़े ओक्ये, ब्यूटी कुईन, बहुत बड़ी स्टार बन जाओगी न, तब हम एक गर्फेंड बॉर्फेंड के मामले में सोचेंगे, ठीके, तब तक के लिए हम B.F.T, P.F.F होंगे, best man forever, ठीके? अभे, कुछ छुपा में रहे ना? नहीं, सर, मैं कुछ नहीं छुपा रहा हूँ. सर, an old flame और an old head on a young shoulder, क्या apply करें इस लड़के पर? किताब के cover को देखकर, किताब का अंदाजा नहीं लगाए जा सकता. पर सर, मीडिया और उन छे संदिग्दों के परिवारों का आरोप है कि किसी बड़े आदमे को बचाने के लिए उन लोगों को फसाया जा रहा है. अब थियोरी चाहे मीडिया की हो या भरगलाई हुई जनता की उसको चेक करने में कोई हर्ज नहीं है. और जब तक DNA और पोस्ट मॉटम रिपोर्ट नहीं आती, बागी छे सेस्पेक्स के परिवार वालों को भी टटोलो. क्योंकि सिराज की मौत का उन्होंनों भी काफी बवाल मचाया था. साहब, सिराजी नहीं कुछ नहीं किया था. उन्हें फसाया गया था. साहब, मेरे बेटे को फसाया जा रहा है. जिस शाम प्रिया के साथ ये सब कुछ हुआ, वो मुझे अस्पताल लेकर गया था. लेकिन उस शाम तो आपके बेटे को अभिशेक और उसके दोस्तों के साथ शराप पीते हुए देखा गया था. सिराज और बीजू के बाद, CBI ने बाकी सस्पेक्ट्स के परिजरों से पूछताच की. वहीं इस केस में अभे और उसके पिता की भूबेंका को भी टटोला जा रहा था. प्रिया को खूच चुका उसका परिवार इस मुश्किल परस्तिती से उबरने का प्रयास कर रहा था. लेकिन प्रिया के साथ क्या इंसाफ होने वाला था, ये अब भी जाच का विश्य बना हुआ था. Sir. यह प्रिया की पोस्टमार्टम रिपोर्ट. इस रिपोर्ट के मुताबग उसकी मौत उसी शाम होई... जिस दिन उसा शालीनी और अभे के साथ देखा गया. सब प्रिया का लेफ्ट एंड और लेफ्ट लेफ्ट लेग दोनों फ्रेक्चर किया गया तो और उसकी मौत दम गुटनेस होई थी सर इस रिपोर्ट में सबसे चौकाने वाली बात ये सामने आई है कि प्रिया के साथ गैंग रिप नहीं हुआ था प्रिया की बॉड़ी से सिर्फ एक ही डियने सेंपिल मिला था यानि उसका रिप सिर्फ एक ही इंसान ने किया था लेकिन उन छे में से कॉन एक, सिराजी यह बागी पांच में से कोई एक, सरीय तो उन छे के DNA रिपोर्ट आने साही के लिए रोगा, लेकिन साथ बीजू के बार में पता चला है को इसका सेक्स वरकर्स के यहां आ जाना था, डीन ने टेस की रिपोर्ट कब तक आएगी, साथ प्रिया की पोस्ट मॉटन रिपोर्ट यह थोरी बना रही है, कि प्रिया का रेप और मर्डर बीजू के हाथों हुआ, लेकिन बीजू के साथ साथ उन पांचो को भी SIT उठा के लिग एगी, सिराज ने भी पहले बीजू को प्लेम किया था, बीजू, साले तैरी वजे समें उसके बास सिराज की कस्टोडियल डेथ और SIT की यह रिपोर्ट कि उन पांचो ने मिलके सिराज को मारा, इसका मतलब यह भी हो सकता है कि सिराज का इसकार्ण में कोई हाथ हो ही ना, लेकिन उन पांचो को ऐसा लगा कि सिराज उनके बारे में कुछ जानता है और वो मुझ इसलिए पहले उनका जगडा हुआ और जगडा हत्या में तबदील हो गया, विकरांत, उन पांचो को नार्को टेस्ट करवाने की तेयारी करो, मुझे ऐसा लगता है कि डियने टेस्ट की रिपोर्ट आने से पहले ही प्रिया के रेप मुर्डर और सिराज की कस्टोडियल ड साथ मार्च की शाम, तुम अभिशेक सीराज, बाबू रोपक विबास कहा शरा पी रहे थे? टूंगडा रोड के पास उस शाम प्रिया भी टूंगडा रोड से जा रही थी, देखा था उसको? हाँ, देखा था उसे, वो उसी रास्ते से जा रही थी प्रिया के साथ क्या किया? लिफ्ट दी थी ना उसको जीप में? नहीं, लिफ्ट नहीं दी थी, हमने वो चली गई थे, लेकिन फिर बीजू गया था बीजू प्रिया के पीछे गया था? नहीं गर गया था, मा को अस्पजार लेके जाना था तो सिराज को क्यों मारा? मारा नहीं, उसका पैर भिसल गया था इनके नार्को टेस्ट से आपके एक भी सवाल का जवाब नहीं मिला मल्दब सार, ये लोग जो शुरू से बोल रहे थे उनके वही बयान किलियर करता है नार्को टेस्ट लेकिन इनके डिने टेस की रिपोर्ट आना भी बाकी है जाधा मेक अप मत कर देना फिकर मत करो दीदी, मुझे ऐसा मेक अप करने वाली आपको कहीं भी नहीं मिलेगी और मैं इतना अच्छा मेक अप करूँगी कि लर्गा आपका हो जाएगा और फिर शादी के बाद ये कमरा मेरा दीदी, मैं आपके साथ सो जाओ प्रिया दीदी के जाने के बाद उस रूम में सोने से मुझे बहुत डर लग रहा है कोई बात नहीं बिट्टू, आजो सरी क्राइम सिंग की फुटेज, प्रिया की बॉड़ी इस स्पोर्ट पे मिली है और उसकी पूस्ट माटम रिपोर्ट के मताबिक उसकी मौत शाम को हुई थी अंदेरा होने से पहले सर रात होने तक इस एरिया में लोगों का आना जाना लगा रहता है सर, जिस तरीके से प्रिया के रेप से पहले है, उसके साथ इस्टघल किया गया। उस से साफ है कि वो चिलमाई भी होगी लगिन इस केस में अभी तक वोई विटनर्स आम नें लिया है तो सर हो सकता है कि प्रिया को कहीं और मारा गया हो और उसकी body को dump यहाँ पर कर दिया हो विक्राम इस रास्ते पर जितने भी गाओं पड़ते हैं और जो गाओं वाले यहाँ से रोजाना आते जाते हैं उन सबसे पूछ ताच करो हो सकता है किसीने कुछ देखा हो लेकिन किसी डर की वज़े से कुछ बता नहीं रहा ओके सर प्रिया रेप और मॉर्डर केस्प में S.I.T की इंवेस्टिकेशन उन छे सस्पेक्ट्स को आरूपी मानने की संभावना पे रुख गई थे लेकिन उन छे लोगों को अपरात करते हुए किसी ने विटनेस किया था या नहीं ये S.I.T पता नहीं लगा पाई थी C.B.I. क्राइम सीन के आसपास रहने वाले लोगों से पूछताच करके साथ मार्च की शाम प्रिया के साथ हुए अपरात की विटनेस ढून रही थी और इस बीच उन्छे सस्पेक्ट्स की डियने रिपोर्ट आई जिसमें से एक की कस्टोडियल डेथ हो जुकी थी सार उन्छे लोगों की डियने रिपोर्ट सुर उन्छे लोगों में से किसी का भी डियने प्रिया की बॉड़ी पर मिले DNA से मैच नहीं करता है यह सर्, प्रिया का रेप और मड़र करने वाला कोई और ही है जिसको डूडने के लिए फिर से नए मुरगे और नए मुआवरे जोडने होंगे सर् वाट अबोड़ अभे? सर्, मुझे नहीं लगता कि अबे होगा क्योंकि प्रिया की बॉड़ी पर मिले DNA को फिर से एक्जामेन करने के बाद सामने आये कि जिसने भी प्रिया का रेप किया उसकी उम्र पच्छस से बत्तिस साल के बीच की होगी पच्छस से बत्तिस यानि कि आप यह हमारा सर्च के रेटीरिय होगा विकरांथ, टिकरी और आसपास के गाउं और ज़रूरत पढ़े तो पूरे डिस्टिक में सर्च करो सब भी पूली स्टेशन की मदद लो पच्छस से बत्तिस साल की उम्र के जितने भी लोग हैं सब के ब्लड सैंपल लो और उन्हें प्रिया की बॉड़ी पे जो डिया ने मिला था उसके साथ मैच करवा के देखो और हाँ, पच्छस से बत्तिस साल की उम्र के जितने भी लोकल क्रिमिल्ल्स हैं सब को तो, लेंगे से इन पांचों का क्या करना है, अब तो मीडिया इस सिराज के कस्टोडियल डैद का, और भी बड़ा इश्यू बना देगे SIT जिन छे सस्पेक्ट्स को प्रिया के गैंग रेप और मर्डर का प्राइम सस्पेक्ट मान रही थी CPI ने उन 6 लोगों में से 5 जिन्दा बचेवे लोगों को रिलीस कर दिया है लेकिन जो छटा व्यक्ती पुलिस की कस्टडी में मारा गया था, उसका जवाब प्रशासन को देना पड़ेगा और उससे भी बड़ा सवाल ये कि प्रिया के गैंग रेप और मर्डर का दोशी कौन है विकरांद, ये लोग सिराज की मौत के लिए पुलिस को दोशी मान रहा है लेकिन उन पांचों में नज़र रखना क्योंकि सिराज की मौत के लिए वो भी विशक्के दारे में है अब सोलन जिले में रहने वाले 25 से 32 साल के बीच के मेल हिस्ट्री शीटर्स ही नहीं बलकि उस हर आदमी का डियने लिया जा रहा था जो उम्र के इस दारे में आता था प्रिया का रेप और मॉर्डर हुए महीने के बाद महीने गुजर रहे थे और एक लंबी चोड़ी जाँच ट्रक्रिया के बाद ये केस अब भी डेड एंड पे नज़र आ रहा था ये बना चला ये फून में परसका है प्रिया के गाओं और आसपास के एरिया के पच्चेस से बत्तिस साल के लगबग दोसो पचास लड़कों के डियाने टेस्ट करवा है लेकिन इसमें से एक कभी डियाने प्रिया की बॉड़ी पे मिले डियाने से मैच नहीं करता है दाग राट विकरांद हमने अभी तक उनी लोगों के डियाने टेस्ट करवाया है जो लोग इस इलाके में रहते हैं ऐसा भी तो हो सकता है कि जिस किसी ने एक कांड किया है वो यहां का रहने वाला हुई ना बलकि किसी का रिष्टिदार हो जो वारदात वाली शाम को यहां मौजूद था एक काम करते हैं एडवांस dna टेस्ट करवाते हैं जैसा हमने दिल्ली वाले केस में करवाया था हमारे बास अभी तक जितने भी DNA सेंपल मौझूद है उन सब को प्रिया की बॉड़ी पर मिले DNA के साथ मैच करवा कि देखो ये चेक करो कि किसका DNA सबसे ज़ादा मैच होता है और जिस किसी का DNA सबसे ज़ादा मैच होगा शायद उससे हमें ये पता चले कि उस आदमी ने जिसने प्रिया के साथ रेप और मुर्डर किया था वो इसका कोई रिष्टेदार हो ओके मेरा घर तो आ गया तुम अकेली हो क्या मैं तुम्हें चोड़ दूँ नहीं नहीं तुझा मैं चली जाओंगी दूम्हें नहीं बच्चा पाया प्रिया अडवांस डियने करके सीबी आय अब एक ऐसी कोशिश कर रही थी जो अंधेरे में तीर चलाने जैसा था और इस केस को नतीजे तक ले जाने के लिए अभी और भी मशक्कत बाकी थी सर जिन 250 लोगों का डियने टेस्ट किया गया था उसमें से एक का डियने प्रिया की बॉड़ी पर मेले डियने से 30 परचंट तक मैच करता है कौन है हूँ केशब चनल टिकड़ी गाओं का ही रहने वाला जिदेगे सर इस बात के पूरे चांसिस हैं कि जिस आदमी ने प्रिया का रेप और नडर किया वह इस केशब चनल का रिश्ट्दार हो सकता है इसके खांदान के सभी मर्दों की कुंडली निका लो और यह पता करो कि जिस शाम प्रिया का मुडर और रेप हुआ इसका कौन सा रिष्टिदार इस एरिया में मजूद था पोगे चरण केचब है गर पे? जी केचब जी आपके अलावा आपके परिवार में और कौन-कौन लोग है जी मैं हूँ मेरी वाइफ है अम्मा जी पिता जी है और चाचा जी पिछले साल गुजर गए थे तो चाची है और बेटी है उनकी मेरी चचेरी बहन और इसके अलावा और कोई आदमी नहीं है नहीं सर बस इतने ही है परिवार के लोग अच्छा यह बदाएए कि साथ मार्च को आपका कोई रिष्टेदार आया था आपके यहां पर नहीं सर नहीं कोई नहीं आया था सर केचब के घर में केचब के अलावा आदमियों में सिर्फ उसका 55 साल का बाप है और केसी आदमी के बारे में उसने कुछ नहीं बताया यानिकी कुछ चुपा रहा है विकरांथ आसपास अच्छे से पता करो मुझे लगता है साथ मार्च को इसका कोई ना कोई मेल रिलेटर भी यहां ज़रूर आया होगा ओगे सर सर यह सुनिल चैनल है केशव का चचे रभाई केशव के पडोसियों ने स्केश बनवाया समेन इसकी सारी डेटेल्स निका लिया है कई सालों से यह दिली में था 2016 में अटेंब्टू मदर के केस में अंदर गया कुछ टाइम बाद इसे बेर मिली और बेर मिलते ही फरार हो गया दिली पुलिस भी इसे टून रही है सर तो साथ मार्च जिस चाम प्रिया का रेप और मडर हुआ यह सुलन में था? यह सर, केशव के पडोसियों से यह इन्फोमेशन मिली है इसका मतलब है केशव के घर वाले तो नहीं बताएंगे कि यह सुनील अभी कहा है एक काम को रो विक्रांत केशव के घर के सभी सदस्टों के फोन सर्वलेश पर डालो हो सकता है यह सुनील किसी के टच में हो और अपने सोरसे से यह बता लगाने कि एकोशिच करो सर, सुनील के माँ को सुनील के एक कौल आया था सर, नंबर पृकार सर्मा का है चा सुनील के फोन किया था, उसे ट्राक करो क्या हुआ? यह सुनील चनलन कहा है? सब सुनील चनलन तो यहां नहीं है. अंदर जागे चेक करो. केशव का चचेरा भाई सुनील उस पोन कॉल के बाद अपनी मा और केशव की चाची से मिलने नहीं पहचा. पर CBI की टीम केशव के परिवार पर नजर रखे हुए थी. और सुनील लगातार अपने परिवार के लोगों को अलग-अलग नंबर से कॉल कर रहा था. पर CBI अब तक उसकी कॉल को ट्रेस करने में कामयाब नहीं हो पाई थी. और केशव के परिवार से भी कुछ पता नहीं ही लग पा रहा था. अब तक इस बात कमने हैं, कभी भी अपने फोन से कॉल नहीं करता है. एक काम करो विक्रांत. आसपास के जितने भी फार्मांस, वेरहाउस, गुडान्ज और फैक्टरी थी. उनकी लिस्स बनाओ. अपने आदमी महां तैनात करो. इस बार यहां से जाना नहीं चाहें. ओके सर्थ. हलो. मा, मैं ठीक हूं मा. और मा, मैं मैं आओंगा मिलने तो से जल्दी. ठीक है, मैं रखता हूं. मैं अन्यवाद मैं जए सब, चलते हैं. जाने से पहले हम से नहीं मिलो गया. साब नहीं साब! साब! साब नहीं साब! साब नहीं साब! विकराद! साब बचाता हूं. अब सच-सच बोल उजन क्या हूआ था? साब उस शाम को नहीं, मैंने उस लड़की को देखा था साब. साब उससे देखती, मेरा मन मचल गया था साब. साब साब! तेरा मन मचल गया था? लेकिन उस मासूम बच्ची पर उसमक्या बीत रही होगी उसका अंदाजा है तुझे? सुनील ने अपना गुनहा कुबूल कर लिया और उसका डियने प्रिया की बॉड़ी पे पाए गए डियने से माच भी हो गया. सुनील पे प्रिया के रेप और हत्या का केस फाइल किया गया. लेकिन सिराज की कस्टोडिल डेथ क्यों हुई थी, इसकी अब भी जाट चल रही है. लेकिन प्रिया को मिला इंसाफ भी, उसके परिवार में प्रिया की कमी दूर नहीं कर पाएगा. जंगली भालों से डरना, उनसे सतर करेना सिखाया, पर ये बताना भूल गया, कि इंसान किसी भी जंगली जानवर से ज़्यादा खतरनाग. हमारे आज के एपिसोड की दूसरी कहानी पंजाब नाम सुनते ही लहला हाते खेत, खेतों के परे फलते भूते हों, द्योग हसते खेलते चेहरे और विक्सदच शेहरों की छवी आँखों के सामने तेर जाती हैं. लेकिन क्या पंजाब के शहर और वहां के बाशंदे उतने ही महफूज हैं जितना हम समझते हैं? सिटी क्राइम्स में आज की एपिसोड में हम आपको एक ऐसा केस दिखाएंगे जिसमें 1995 से लेकर 2017 तक पंजाब के लोधियाना और पटियाला शहरों में लगबग एक तरह से 22 सालों के अंजाम दिया गया. झालों में जिकर क्पच słuँ एकी एम कि एसे क्राइम्स में एके की आफ। peux दमघेंगे प्रुदे हल्या कि एच। झालों में कि वेक्त्रा शहरों में च Under्शख से 22 सालों दोगवित निर्वा невार्नाब्स कि कि छिगाव इस जोग्यानाब कि एक ठाम! झाल झाल सेवर कलोनी पूली स्टेशन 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 कि अब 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 इस टेशन फोन आपने किया था मुझी सर्थ क्या हुआ था है आप अब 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 सर्वे रोज के तरह यहां सफाई करने के लिया इसन नीटु मैडम जी साब ये सब देखके मेरे हाथ प्यार फूल गएते हैं इसके लिए मैंने घबरात पोलिस टेशन फोन कर दिया है इनके दावा और बॉन पॉन रहता है नी तू मैडम जी के पती अब ही वो कहा है साफ वो भी शहर के बाहर गया है वो गूमने फिरने आला काम करते हैं मेडिकल दगायों का महीने में सिर्फ चार पाज दिन ही घर पर रुपते हैं जराम नौकरानी कहरी ये पती बहार टूर पे गया हुआ है पती घर अकेली थी और घर में कोई फोर्ज एंट्री भी नहीं है हर चीज अपनी सही जबे पर सिर्फ पेडरूम के पेट के एक पाई के नीचे से ही ट अटाई गई है मुझे तो शक है कि मर्डर भी से हुआ है जराम आपके कहने का मतलब है किसी जानने वाले नमारा जिसके लिए नीतू ने खुद दर्वासा कोड़ा लोक इन के रित्तेदारों और सारे जानने वालों के एक लिस्ट बनाओ सबसे अच्छी तरीके से पुछ लाज करो हमारा म अच्छे खुराना से मिलना बहुत जरुए है उन्हें तुरद पुलिस्टेशन फुलबाओ जिना तुम यह रहने वाले सभी लोगों को तो जानते ही हो लेकिन यहां के बाशिंदों के लावा किसी अंजान आजमी को तो यहां आते जाते नहीं देखा है सबेरे आटों से घर वाली मैडम आई तो घर के अंदर चली गए ऑटो वाला और उसके साथ कोई और आजमी था जो आपस में बातें करते रहें थोड़ी देर के बाद दोनों चले गए फिप ऑटो ड्राइवर वापस लेकर आया रिक्षा और अंदर चला जिए उन दोनों की शकल नहीं याद है शकल तो याद नहीं साथ लेकिन हाँ दोनों सर्दार के लोक आटो स्टेंड से जा के पता करो आज सबरे कौन सा आटो वाला उन्हें हाले करना है जराब ये दलजीद खुराना नीतु खुराना के पती अंदर लेगाई मैं मारोजी मैटिकल डेवर्स नेटिव आप तोनों के रिष्टे में कोई दिक्कत थी बारा साल होगा सदी शादी को इतने टैमें तो आदत हो जाती दिक्कत हो की और वैसे हम दोनों के पीच कभी को दिक्कत रही नी बस उसको एक ही बात से नाराजगी थी कि मैं मीने में पच्ची दिन बाहर रहता हूं जी तो मेरी मजबूरी होई मंदा कमाएगा नी तो खाएगा क्या ठीक है आप जा सकते हो लेकिन जब तक ये केस सौल नहीं होता हमें बिना बताए इस शेर से बार मत ज किया जी इसकी बीवी का मर्डर हो गया लेकिन चेहरे पर शेकन तक दिखाई नहीं थी और एक बात शादी को बारा सान हो गया है लेकिन बच्चा नहीं है ये बात थोड़ी अजीव है जनाप अभी यही सोच रहा है जनाप उस आटवाले का पता चल चुका है जो गिंदर स अजक्या क Physics हो लकी हां जी की गाल होगी सर्जी लकी ही रहता कि इना फ्रकी कॉझ सविक बेला की दिवी क्या का नात मर प्रझाई को है जी सब्सक्रेम किया हो यह जब लुकान ब्लु है जी ए मेरा द्योह अजी मेरा दिन प्स्राइ सूध दिएकन घुटके Cel택ए आटाने ल हां जी सर्जी, जब घर आजाए उसे करना सेवय कलोनी पूली स्टेशन आजाए पूल्स क्यों आई सी, मुझे क्या पता, लग्की पही ने क्या कर दिया अब, इन्हों की बता सर्जी, की हो गया सर्जी, आपने मैंनों बलवाया, कौना दो, जी मैं लग्की, वो आटो स्टेंड पर पता चला कि आपने मैंनों चॉक्की बलवाया, मैं जी कार रोटी खान वास्ते भी नी गया, सिधा एथ ही आ गया, कोई गल्ती हो गया जी, दरीप से सर्जी, अंदर क्या किये सर्जी, चाल तो सही, आजा, एक बाद बता, कल दो पहर 22 सितंबर वो तु कहा था, सर्जी, कल तो, याद नहीं आ रहा है ना, सर्जी वो, अब याद आया, सेवक नगर कलो नहीं गया था, तू अपना ओटो लेके, याद अग नहीं जी, याद आगे, वो, एक, एक मैडम नहीं छोड़न गया, सी, रूप भी तो था, साथ में, हाँ जी, याद आगे दक छोड़ दे, चाल आँ, तेनू, तेनू देस्दर नहीं गड़िया, स्वारी बैटी है, मैंने गवारी को पर बैट के जाना है, यार हमने एक ही जगे ज समय एक, चाल आँ, लिए, कि लिए जोड़न है, स्वारी सिय है, डिल्कुल रस मुलाई है, जो पुकर, यार, कश्च्च्मर भग्वान हों दा है, जाल भी रहे, मदा आ गया तो तिरी, लगद है वो मैडम जी अपने पर सौटो में ही भूल गई यार वापस देने जाना पड़ेगा ओ पागल हो गया तू लग्की, भी तो गुडलक है एक महीने का खर्चा निकल जाएगा मैं घेता हो अभी निकलते, इसट लो इटल वाड़े और फिर पिच्चर छो तू रहने त है मैं नहींकरनी किसी दूसरे के पैसे पैश मैं यह भी वापस परने जाूँ जाँगा मापस करंने जाँ रहा है तो मैं चले आता हो सुन भाई, वापस करते हो गाए, अगर हलका सभी टच ऑगया ना अगरे, रस्म आलाई पानी आगया मोगी अगा एस अब को गोदल से न स्वाइक शुड़िँ पर्स तूनी मे वापस देने जाओंगा सर जी मैं उनके कार गया उनको पर्ष दिया उन्हों एवो जो जो थेंकु बोला फर में वापस आ गया बस इन नहीं हुआ सर जी पच्छा इंटने हुआ था अगार आन्च बोले गाया और दूं पर शन्टा ना मैं तरस जा सची कमे च्छी कमें अथा फोडुम्ट प्रेवे, है उन्हे बार्ज ने पाई, वेूंटा वेकाया वे उन्हें पर्स लिया और उन्हें तोलिया गिरकए पिर अलगें लिए अंपलग कारें, सरली, मैं थे हिखाव किया नुतीर्प मीझा है मैंने कुछ नहीं कीपसु किता जी सर्ची परलोक, क्या लगता है? बस्ते राम की कहानिया सुना रहा जनाग, वो वी हम पुलिस वालगो अब मुझे दस मिनड का टाइम दो जी, इसके पेट से सच मैं निकलवाता हूँ मैं मैं सच के रहा हुआ हुआ। ना पारे सर्ची! ना पारे सर्ची शर्ची! बोले तो बोले जाए अबी तो सेवा शोरू हो इसकी जनाब जानाब दलजीत कुछाने को बड़ा दलजीत तुम्हारी बीवी का मुड़र हुआ, तुम दोनों डे और नाइट लाज में यहो किसे सकता है या तो तुमने दो शादियां कियी, तुम्हारी दो बीवियां कियी या फर जिसका मॡ़र हुआ तुम्हारी बीवी नहीं सच कया है, Mr. Khurana Sir सब्सक्र, मेरा अफेर चल रहा है प्रीती के साथ वोजन चंडिकट के डियन नाइड लॉंच में दोने एक साथ है मेरी बीवी नीतु नहीं वो तो यहीं गर में थी क्यानी एक्स्ट्रामारिटल अफेर तो यह वित हो सकता है जलजीत कि अपने इस इलिगल अफेर को लीगल बनाने के लिए तुमने अपनी लीगल पत्री यानी नीतु को अपने रास्ते से अटवा दिया मैंने नीतु को नहीं मादा जिस दिन नीतु का मर्डर हुआ है मैं तो प्रीती के साथ होटल में था अगरे यकीन नहीं है तो पूछ लीजे उससे दलजीत सच कह रहा है सर हम दोने एक दूजे नाल बहुत प्यार कर दियो कल हम हम दोनों साथ में थी हम लोग चंडिगर के डेयर नेट लॉज में कमरा बुक कर आया था हम नहीं वहां थियो जनाब चंडिगर से लिधाना आके मिस्स कुराना का कतल करके वाफिस चंडिगर जाना कोई बड़ी बात नहीं है चंडिगर से लिधाना का सफर मुश्किल से एक दिड़ घंटे का पर जनाब डे और नाइट लॉज के स्टाफ वाले बता रहे हैं कि दलजीत और प्रीती उस दिन वहीं थे जनाब पोस्ट मॉटम रिपोर्ट आ गए है मिस्स कुराना के हत्या चेहरे को गुरी तरह कुचलने से हुई थी और सर के पीछे भी चोट लगी थी लेकिन अजीब बात ये है कि हत्या से पहले उनके साथ शारिरिक संबन बनाया गया था जबरदस्ती के कोई निशान रिपोर्ट के अनुसार तो नहीं मामला कंसेंशल लगता है तलजीत अप्रिती को फिलाल चोड़ दो और लखी के एक पालिया भ्यान जिसके अनुसार उसने ये कहा है कि मृतिका एन मिस्स कुराना के साथ उसने शारिरिक संबन दिस्थापित क लिए थे उसके आधार पर उसके खिलाव चार्शी टायर करो उसकी तस्वीरे की जो फिंगर प्रिंट्स लो और उसे कोट में पीश करो है हमारा प्राइम सस्पेक्ट वही है लगी के खिलाफ पोलिस के पास कोई पुक्ता सुबूत नहीं था और वो बार बार दोरा रहा थ कि वो अंडर्दोश है उसका सिर्फ नाम लकी है लेकिन मनुहूसियत उसका पीछा नहीं छोड़ते के इस कोट में दाखिल हुआ लेकिन सुबूतों के आभाव में लकी को बरी कर दिया गया और फिर तीन साल बाद हालो तेजबाव पॉलिस टेशन सर मेरी बीवी खर से गायब हो गई है और घर में खोन के निशान है हुकम सिंग जी जनाब गड़ी निकालो जी जनाब हुकम सिंग जनाब फ़रेंशी टीम को बलाओ और चोटे से छोटा आइविद्निस कलेट करवाओ जी जनाब पलाजी आपके घर का समान पाया के आप नहीं शिफ्ट होने वाले थे इतरी शिफ्ट हुए है अधा समान पर सुआ गया था अधा कल आया था जैपस की काम से जलंदर गया हुआ था आजी सुएरे वापस आया हुँ आशा ने कहां मैं कर की शिफ्टिंग कुदी करा लोंग कि वैसे भी स्यादा स्वान नहीं था जब सुएरे आया तो देखा करका द्रवाजा खुला हुआ है मैं बहुत परिशान हो गया मैं इतर उदर साव जगा उसको ढूटा और जब मैं बेडरूम के अंदर आया तो देखा और बैट के नीचे एक हीट निकली हुई है और ये कुछ कर दिजाद है मैं कपरा गया और मैंने आपको फोन करदिया हुआ है और ये भी सकता है कि मिस्ज भल्ला खुद कहीं चली गई हूँ और ये खून के चीटे वेगारा हमें घुम्रा करने के लिए हाँ छोड़ दिये गए हुए शूड़ दिये गया हुए हुए लग एक काम करो हुकम सिंग जिन मजदूरों ने समान शिफ्ट करवाया था उनका पता लगाओ और उन्हें पूश्टाच के लिए थाने बुलाओ दूदा नहीं साथ मैं नहीं साथ मैं नहीं साथ कड़ो कि अच्छी कुछ नहीं किता हुआ है कि युद्ध मैंने बले करें देखा है नहीं साथ जी मैं तो बहुत गरीब आदमी हुँ जी कुछ समय पहले ही आखाने कमाने आया हूं मैं ट्रक चलाता हूं और उस दिन समान शिफ्टिंग करवा रहा था था कि अलो जी पॉंच के जी अच्छा मैडम जी मैंनो गल समझ नहीं आई आप इतना मतलब इतना भारी समान इधर जो दर आप कैसे लेके जो खोड़ते से बगब करते रहेगा या मैंनो हाथ भी देगा तका नीचे उतारने वास्ते आजो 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 जी आजो आजो जी आज आजो आजो आजी चलो हम लोग बिलकुल ही रुखे देजी मापे आप इन मजदूरों से पूछलो बॉल भाई और तो भी बॉल साब जी ये ये अंदर गया था जी घर के और पैसे बापिस करने वो मैडम जी ने दो सो रुपे जादा दे दिए जी तो तो ये गया था जी अधर हम लोग निकल गए थे वहां से उपर देखवाए उपर देख लक्की ओए लक्की सोने समान उतार है ओ भाई साब जड़ा आराम से निकालना बड़ा कीमति समान है सुन लिया आईये मैडम जी हां जी चलिए चलिए हां तो तुने बीच मेशी जाना है अच्छा पैसे लें दो जी तेदो जी तेदो ये तीक से उतार्वादी हां जी पक्का जी आगे भी बुला ले ना जी एले पैसे जुबान इनी चला रहा था हत भी चला लेता थोड़े मैंने कल्ले ने सारा समान उठाया हाथ लगा लेता तो अबरना जाता तू लगी वीरे आपके हमने तो सब कुछ लगाने को त्यार था अजो हाथ लगाने देती तब ना अब चुफ हो जाए यार जब दे को बकवास करता रहन दा है कि दोसोर रुपे जादा दे दिया मैटम जी ने तो वापस देख क्या था हूँ ओए पागल हो गया तू तू कनू किन्नी वारी क्या है जादा पैसे ओना तो अच्छी बात होती है बस कम नी ओने ची पैसे ओए मैनत की सुक्की रोटी अच्छी चोरी के मालपूँँ से यह पकड़ में वापस करके आता हूँ अधिरो ओ यार लक्की अरे आरे आरे यहारा खोते दे पुत्तर तू की हो यार वो मैडम जी दो सुर पर जादा आ गए थे तो वही वापस करने आया है अरे रख ले ना बख्षी समझ के रख ले तीन साल पहले लुद्याना में मिस्स कुराना का मडर हुआ था और तब भी तू पर्स वापस करने गया था उसका मोड़स ऑपरेंडी सेम थ आप बैड़के नीचे कि एक इंट गायव थी और उसी एंट से नीटु कराना कुमारा गया था लगकी कहीं तो ने तो ने इसी तरीके से मिस्सिल भला कुमार के गायव तो नहीं किया तो नहीं किया है महमेह कुछ दी किटा सरजी वहसे मोनिक हो लीगा ने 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 तिनी तो ने सेचि आरहा था mesure कि दी न भलतな इंटा परजाई परज्आ है ट्रूपल के गीडिको परका क्या है तू आई अपाँ, और में किये करा, क्ये करा, परजायी सम्भाल अपने अपनो, रूप, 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 एक काम कार, एक कार, एक मेरी चूडियां बेच के ना, अच्छा जब वकील कर ले, और लगी नुच्डा के ले, परजायी ये तो तरी सबसे कीमती चूडिया है, मैं कह रह लगी नुच्डा आगी लेगिया नुच्डा तरलोग जी, मैं लगी का वकील हूँ, और ये रे, जमानत के पेपर लगी को जमानत पर छोड़ दिया गया और पोलिस ने, मिसिस भल्ला को गुमशुदा घूशद करके, उन्हें खोजने की काज़ने की ने, गुजरते वक्त के साथ, मिस्स भल्ला की गुमशुद्गी का रहस से गहराता गया और पुलिस को गहराते रहस से के अंधेरे में, ना तो कोई रोष्णी का सुराग मिला, ना मिसिस भल्ला का नामों निशान रिश्वा रिश्वा कौन था? कोई नी जी कोई नी जी कोई नी जी कोई नी जी कोई था? आपको वहम हो गया मैं सो रही थी सो रही थी? यह बन्यान किसका है? नहीं रेशमा अख्क, कोल रेशमा के खोल रेशमा मैं रूप मैंने कहा था वँ लक्की किसी काभी सगा नहीं है उसकी साथ रहेगी तो एसी मार खाती रहेगी अगर मैं होता ना लक्की के जागे त उस जहीर को छोड़ता नहीं बिल्कुल भी रेशमा अभी भी ठहूरों छोड़ दे लग की को इस कंजर लग की मेशा है क्या है ऐसी कॉनसी बात जो मेरे में नहीं है पर कोई बार रेशमाब मैं भी किलेक्षादाय। तुझे कितना प्यार करता हूं, तुसे मैं छोड़ूगानी मैं जहीर को बता रहा हूँ छोड़ूगानी जहीर को हलो सर हाइवे रोट के पास एक लावारी स्लाश मेली है अब जल्दी आओ आजमा से करो लाश को सबसे पहले किसमें देखा मैंने देखा साब मैं इधर से सौटकट मारके जा रहा था देखा लास पड़ी है तो मैंने पुलिस को फंकिया सब आप लोगो में से इसे कोई पहचानता है जनाब इसके पास से आईडी कार्ड या कुछ भी ऐसा नहीं मिला है जिसे इसकी पहचान हो पाए तक यह देखिए यह एक टैटू बना हुआ है उर्दो में कुछ लिखा हुए जनाब यह कुद्दू एक्सपर्ट को बुला और पता करो कि इसके हाथ पे लिखा गया है यह इट दिखिए जनाब पून के निशान इस पर इसका कतल भी शायर इसी इट से किया गया है और कोई पहचान नापा इसले चेहरा बिखाड दिया लो इट को फॉरां से के लिए भेजो और वाड़ी को पोस्पार्टम के लिखेज जहीं जनाब जहीं जनाब जहीं जनाब जहीं जनाब जो शायद इस आदमी का नाम हो सकता है जनाब बाकि आस पास के किसी भी पुलिश टेशन में इस उम्रक के आदमी की कोई भी मिसिंग कम्रें दर्ज नहीं गेदिये पिर जनाम हमने उसकी डीटेल्स को अच़की इसंख भी मेर को ऑपलोड कर दिये वह सकता है जनाब किसे कोई लीड़ मेले GR है हालो हाँ जी तेजबाग पुलिस टेशन पट्याला से पीएसे तरलोग सिंग बोल रहा हूँ जी हाँ बोलो तरलोग जनाब यह जो लुद्याना में मर्डर हुआ है जिसकी डिटेल आपने वेबसाइट पे डाली है जनाब 1995 में लुद्याना के सेवक नगर में मिस्स खुरावना का मर्डर हुआ था उस केस में हमने जुबिंदर और लक्की को अरेस्ट किया था उसके बाद जी 1998 में यहां पट्याला में एक मिस्स भल्ला ऐसी संदिक धालातों में गाइब हो गई थी उनके घर से भी हमें ब्लड स्पॉर्ट और इंट के टुक्रे मिले थे एंड वेरी इंट्रस्टिंग भी जनाब उस केस में भी में सस्पेक्ट लक्की था और जनाब दोनों केसे में बच के निकल गया क्योंकि उसके खिलाब सबूत नहीं मिले वो टेटू से उन लोगों ने डेड़ बॉड़ी की पहचान किये हैं उससे घर का पूरा एड़ेस पता चला जी जनाब शड़ो जनाब यहां तो ताला लगा हुआ है जाहिर का यही गर है जी हां अच्छा ज़ाहीर आदमी केसा है जहेगा है बहुत अच्छे आदमी है उनकी बीवी उतनी ही बच्छला इसको पहेजानती है यही तो लगी यह शोले काई पीछे वाली गली में ओने जुनम, सिसे बाते बना रही है। हम से? खरो पेडिरो लेकिन हैं इंसरी तुझसे बात करनी है रोट की हो आए सर्जी? जहीर किया पत्तके बारे है सिर्पीर कवा रखे? एक आओ से नहीं से अज़गी कोई गलती ही नहीं तुझे नहीं से भापी, मैं क्या कर ओओ, निकल गया मुह से निकल गया भा लंकी को अट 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 खोड़ का तूने अट लू चाल अट जब अट निए जो कुछ किया वो वो रेच्मा ने किया हुए तक, सर जी कई बरबाद कर दिया सर जी, उसने मेरा सर जी मैं जब उसके घर गया था सर जी तो जब उसके साथ उसके बिस्तर पे ता तो तो जहीर आ गया सर जी ते दरवाजा कुलने से पहले ही पाग गया था पाद में पता चला की उसने रेश्मा को बहुत मारा उतो अपने ने किये का पार्या सर जी ना तब कारी पिस्रिया सर जी मेरा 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 नाम ही लग्की है सर जी पर उबड़ानलकी सर जी लुदिया नाम ही पाद्याला में सब जगे मेरे साथ ही वा सर जी अर बदले पर नसीव नहीं पतला सर जी नसीव नहीं पतला ते रहा है सर जी उसे कुछ नहीं किया जाहिं को मैंने मारा है उसे छोड़ दीजे मैंनी मारती तो उसने मुझे मार देना था और मुझे उसके मरने का कोई दुख भी नहीं है जगा दीजे मुझे फासी पर, मुझे उसका कोई दूप नहीं होगा रोज रोज वो मुझे कुट्टों की तरह पीट ना था और वस दिन भी वो मुझे मार नहीं आया था मैं अपनी जान बचाती नहीं, तो क्या करती इसलिए मैंने उसे मार दिया और उसकी लाश को पैदान में डाल दिया रेशमा ने खबोल किया है कि उसने जहीर को सेल्फ डिफेंस में मारा है जनाब मुझे पूरा यकीन है यह जूट बोल रही है हो सकता है रेशमा जूट बोल रही हो जहीर के कतल का गुनहा रेश्मा ने कुबूल कर लिया था लेकिन PSI तरलोक सिंग को उसके कबूल नामे पर शक था वहीं दूसरी तरफ मिसिस खुराना का कतल और मिसिस भला की गुमशुद्गी के रास से अब भी परदा उठना बाकी था उन दिनों आम जंता के पास मुबाइल फोन्स थे ना हर चौक चराहे पर CCTV कैमराज पुलिस सरकमस्टांशल एविडिन्स के आधार पर इन्विस्टिकेशन करती थी अगर कोई शातर अपरा थी ठंडे घिमाग से किसी वारदात को अंजाम देना चाहता तो उसके लिए सबूतों को मिटा देना बहुत आसान था वक्त ने करवट बदली और फिर सबी के हाथों में मुबाइल फोन्स आ गए पुलिस के लिए लोगों पर नज़र रखना और उनके मूवमेंट्स को फॉलो करना आसान हो गया लकी की बीवी सोनम की एक सड़ाग हाथसे में मौत हो गई थी जिसके बाद लकी ने अपना ठिकाना बतल लिया वहीं दूसरी और रेश्मा को सेल्फ प्रोटेक्शन के आधार पर कोट ने सिर्फ तीन सालों की सजा सुनाई और वो भी तीन सालों में जेल से रहा हो गई ठीक है ऑस्ता है जराम मरने वाली का नाम रेश्मा है अकली है अच्छे थी है उसके साथ इसके अच्छे संब्स है अच्छे अजिए हाँ फॉट अजे आपके अजे आपके आपके अजे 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 आपके अजेगे अजे आ जेखो लक्टी, इस बार भी तुन्हे भाही राग लापना, देख मैं तरही किया अज्ट करता हूं मैं सचे रहा सरदी, मैं खुछ ने के था, बहुत बत नसीम हुं सरदी आप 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 सब मैंनो फर्वीन मिल गए ती जी पर्वीन कौन बस जी बस रोग दीजे की हो गया मेडम जी तुसी ते तेरा नंबर गली विज जाना है ना अधे तीन नंबर ही है अजी मैंनो पता है लेकिन मेरे पास सिल बीस रुपए है तो आज कोई ग्राहक भी नहीं मिला ना ये वास्ते अरे चड़ो जी पैसा कोई इन्नी वड़ी चीज थोड़ी है बंदा ही बंदे के काम आनदा है और इन्नी दात मिमा को कल्ले कैसे चोड़ दो काम करो जी आपना मेरा फोन नंबर ले लो है ना जब पैसे आए तो वापस कर देना चंगा जी चंगा लिख लो जी लिख लो जी अठ तीन अंजी दसा कहां हो तु इतनी रात हो गई और अब तक नहीं आए पुझे ना तुम्हारे बिना नीम नहीं आरही है और तुम मो की अमीनी नाम क्या है तेरा थे इस पर फॉन जिया कर रहा है तुट हाँ बबहर डह How जो ज़ा कर रहा है तो मैंने टरे लिए क्या जी चोड़क着 कि बात कर रहा है तो ज़ान से मार दूगी तुझे मत्तब रेश्मा सा तेरा रिष्टा खटम हो गया गिल्कुल सर जी तो पर रेश्मा को मर्डर किस ने किया सर जी पूरे दावे के साथ तो नहीं कह सकता पर मेरा प्रा मतलब मेरे रूप पेशा के सर जी योया देखो तुम छोड़के गया हो मेरा क्या हालो के है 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 जोरोर्ण मुझे जबदास्ती करता है और अब तो हम उसके दंदा कराना चाहता है है हो तो अब गल सुन मेरी रेश्मा को परचान करना बंद कर दे समझा पंदा बंजा अब ऐ कंजर प्दा नी कहा कहा मूं मारता फिरता है तो कंजर बोल रहा हॉर मैंनों कंजर बोल रहा हॉर उस दिन जगड़ के बाद रूप एनू कभी नहीं मिला नहीं उसने मेरा फोन उठाया किसीने मैंनों बताया कि रेशमा दूब कुछ हो गया है तो मैं उसके कर चला गया उसको देखन वास्ति की रूप ने तो कुछ नहीं कर दिया अंदर गया तो तेखा की प्रेश्मा मरी फड़ी है ऐसी भी थी सर जी तुख तो होन्दा है ना किसी के मार जेक जराप खोल देजा देख लखी फिराल दो जाने दे रहा हूं अरे एक बात याद रखियो चैर छोर करनी जाना अगर तेरी हाजरी चाहिए मुझे थाने में हर अफते और एक बात अगर रूप के बार में कोई भी ख़वर मिले तो हमें बताइए जराब लखी के फोन की लास्ट लोकेशन उसके घर के आसपस का है या फिर वो जहां काम करता है वहां लेकिन कतल के दिन रूप के फोन की लास्ट लोकेशन रेश्मा के घर के टावर का है और पिर चंडीगर होते वए दिल्ली जहां फोन लास्ट टैम सूच अफ़वर जनाब इससे साब जाहिर होता है कि रूप ने रेश क्या रूप के फरार होने के बाद हत्यां को सिलसला यहीं थम गया था या फिर ये सिर्फ तूफान थमने के पहले वाली शान्ती थी जनाब लास तो दो-तीन दिन पुरानी लग रही है शायद किसी ने चहरा बिगार दिया तकि लास के शनाक ना हो पाए कि आसपास सेर्च करो चाहिद को मुडर वैपन मिले वैसे चांसिस कम ही है क्योंकि साब पता चल रहा है कि कटल कहीं और किया गया और यहां लागर बॉडी को डंब किया गया जराफ इस फोटो को देकर पहजान सकते हो कौन हो सिकति यह लड़की यह परवीन लगई से तुम्हें कैसे बता कि यह परवीन है मेरे पास खाना बनाने का काम करती थी खाना मनाते समय उसका हाथ जल जया तो कि यह रहती कहां थे इसले कली में पंदर नम्मर मकान में दर आंडे लोग कुछ मिला जराव लक्की कि यह उसके गए साहिं आध कि यह नहीं चींजी शर्जी तहीं यह यह रेग है इतना थायम हो गया तुझा आते जाते आप आप मुल्स की ओगी में आज खाना साथ में थे एंग पुंड आज धा तेरी बीवी परमीन का मढ़र हो गया और तु चिकन खा रहा है? सर्चीफ, मैंनु नहीं पढ़ा आप कुछ समझ निया रहा, है ना? क्या कह रहे? समझाता हूँ ठै, एक फिल्म दिखाता हुदर में अटे लो क्या हुआ क्या हुआ इस CCTV का फुटिज निकल आओ शायद इसके हमें यह पता चले कि इस रास्ते से कौना आ गया जी जनाब चलो मिक हम समझ आया शुरू कर उन्नी सो पचानवे से क्या किया था मिसीज खुराना के साथ अटे इसके अटे अटे आग अटे अटे और मैं अगर फसा भी तो मेरे खिलाफ कोई सबूत ना मिने उस दिन तो मैं रेश्मा के कर से पाप गया था पिर जायर मेरे पास आया हट अपाई करने लगा थोड़ देर तो मैंने देखा सर जी इसलिए उसने जायर के कून का इसाम अपने सर पे ले लिया था जब उजेल में थी तो मैनो परवीन मिल गई थी और बिना ओरत मेरा गजाराँ ना मुश्किल था सर जी जिस आःत ने तेरेலिए कटल का इलजाम अपने सर पे ले लिया तो युने उसा ही मार दिया और इंजाम लगा दिया अपने छोटे भाई रूप पे रे वो कमीना था सर जी रेश्मा के चक्कर में उसने मेरे से लडाई की पर रेश्मा को क्यों मारा रेश्मा को जेल से पार आने में तीन साल लग गए तब तक तो मैं फरवीन का देवाना हो चुका था जी है सक recycle के रेश्मा ने मानु तंप की दी रूप का मॉबाइल मेरे बास थाजी तु मैंने अपना मॉबाइल कर में चोड़के रूप का मॉबाइल लेके रेश्मा के कर गया हज़ु ज़ी तो मुझे तो मैं सब को बता दूगी कि जहिर का खुन मैंने नहीं तू नहीं किया है हाँ सबको बता देगी अब का मुबाइल एक चलते ट्रक में डाल दिया था कि आप लोगों को लगे की की रूप रेश्मा का कटल करके फरार हो गया है इतना कंजर आदमी मैंने अपनी जंदेगी में देखा कर भी अगर परवी मैंने अपने पिंदल है भाई मैंनू इसकी छोटी बहन दिखिए एक यव जाल की अपटी सोणी कुडी अगे पिर मैंने परवीन का पत्ता भी काट दिया उस रात वो आप लोगों के पास आ रहे थी कि एक गलती हो गई सर जी कि मैं नुए नहीं पता था कि जिस रास्ते से मैं उसकी बॉड़ी लेके जा रहा हूं उते कोई कैमरा लगा है कि ऐसी तो अनु सर जी है नाम ही लगी है पर बंदा बहुत अनलक्की हों जी है अनलक्की ता मैं सी जो मेरे सामने से तो इतनी बार बच के निकल गया पर एक गल याद रखी है आज तो बाद तो लक्की नहीं हो सकता जो अनलक्डी